Hello friends, Dhanashri Cake's Hindi में आप सबका स्वागत है। आज हम बहुत अच्छा चोको मार्बल केक या चॉकलेट मार्बल केक बनाने जा रहे हैं बहुत इजी तरीके से। तो चलो देखते हैं। तो यहाँ मैंने चॉकलेट का स्पॉन्ज लिया है, ये मैंने बेक किया किया है। ये कैसे बनाया तो इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो यहाँ मैं एक Chocalate sponge के तीन लेयर करने वाली हूँ। तो देख सकते हो हम तीन लेयर करने वाले हैं। हम आज डोम शेप बनाने बनाने जा रहे हैं या मार्बल इफ़ेक्ट करने, कर रहे हैं। तो मैं टर्न टेबल के ऊपर ही अपना अपना केक बना रही हूँ। तो चलो, तो यहाँ मैंने एक स्लाइस रख दी है, उसको सोक किया, फिर बाद में क्रीम अप्लाई की, थोड़े चोको चिप्स भी ऐड किए, बाद में सेकेंड भी लेयर रख दी और सोक किया, फिर वही प्रोसेस मैंने रिपीट किया है। तो देख सकते हो बहुत अच्छा और बहुत इजी तरीके से मैं बता रही हूँ। मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन फिर भी मैं तुम्हारे लिए आ, हिंदी चैनल तुम्हारे लिए शुरू किया है। आ, और जो मेरे हिंदी सब्सक्राइबर है या हिंदी व्यूअर्स है तो सबके लिए है ये चैनल, तो ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ हमारा केक जो है वो डोम शेप आया है केक को। हम डोम शेप का केक बनाने वाले हैं बिना किसी डोम शेप के मोल्ड के बिना। तो बहुत अच्छे तरीके से तो केक क्रीम से हम सब केक जो है वो कवर करने वाले हैं। आप भी एक केक ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा बनेगा। बहुत इजी है, दिखने में ज़्यादा ज़्यादा दिखने में ज़्यादा इजी नहीं है, लेकिन उतना ही इजी है। तो यहाँ मैं पूरा केक को डोम शेप दे रही हूँ पैलेट नाइफ के हेल्प से। बाद में मैं एक प्लास्टिक का कार्ड लिया है और उसकी हेल्प से यहाँ डोम शेप बना रही हूँ। बहुत अच्छा और बहुत इजी तरीका है। एक कार्ड तुम भी यूज़, आप भी यूज़ करिएगा, बहुत अच्छा फिनिशिंग आता है प्लास्टिक के कार्ड से। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये केक। तो बहुत अच्छी फिनिशिंग हमारे केक को आने वाली है। बहुत अच्छा फिनिशिंग मैं कर रही हूँ। तो डोम शेप है, डोम शेप के ऊपर हम चॉकलेट मार्बल बना, बनाने बनाने वाले हैं।
तो जो बोर्ड है वो भी मैं क्लीन कर रही हूँ। तो हमारा केक को डोम शेप आया है। हम फिर से अच्छा डोम शेप बना के एक केक ट्रांसफ़र करने वाले हैं एक जाली के ऊपर। तो बहुत अच्छा हमारा ये केक बनने वाला है। प्लास्टिक के कार्ड की हेल्प से आप भी अच्छी फिनिशिंग कर सकते हो। बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है ये प्लास्टिक के कार्ड की हेल्प से। बहुत अच्छा दिख रहा है केक हमारा और बहुत अच्छी फिनिशिंग भी आई है। बहुत इजी है केक बनाना। इजी तरीके से मैं बना, बता रही हूँ। तो यहाँ क्लीन कर रही हूँ पूरा केक जो है, बहुत अच्छी फिनिशिंग कर रही हूँ केक के ऊपर। एक क्रीम कैसी बीट की या शुगर सिरप कैसे बनाया, इसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। और हम जो चॉकलेट गनाश यूज़ कर रहे हैं, उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। वो भी वीडियो मैंने अपलोड किया है पहले से ही। तो बहुत अच्छा जो प्लास्टिक का कार्ड है वो थोड़ा सा बेंड करना है या थोड़ा सा कर्व शेप करना है और एक्स्ट्रा की क्रीम निकल जाएगी और हमारे केक को बहुत अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी। हमारा केक डोम शेप का केक रेडी हो गया है बिना किसी मोल्ड के। तो मैं ये केक ट्रांसफ़र करने वाली वाली हूँ एक जाली के ऊपर। यहाँ मैंने ऐसी जाली लिया है जो हम फुल्का बनाने के लिए यूज़ करते हैं। तो या तुम कोई भी टीन या कोई भी यूज़ करते, कर सकते हो या डिब्बा, उसके भी ऊपर ये इफ़ेक्ट दे सकते हो। यहाँ मैंने ये जाली लिया है, उसके नीचे एक टाट लिया है या डिश लिया है और उसके ऊपर हम केक रखने वाले हैं। तो ये मैंने पैलेट नाइफ के हेल्प से केक मैंने यहाँ जाली के ऊपर रख दिया है और बाद में मैंने गनाश बनाया है। ये गनाश कैसे बनाया, इसकी लिंक ऑलरेडी अपलोड किया किया है और उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। यहाँ मैंने नेवी ब्लू कलर लिया था, लेकिन नेवी ब्लू कलर का इफ़ेक्ट नहीं आया। बाद में फिर से मैंने वाइट कलर डाला और वाइट कलर से ही बहुत अच्छा इफ़ेक्ट आता है। ब्लू कलर और गनाश का कलर एक ही जैसा है, इसलिए तो यहाँ मैंने वाइट भी कलर लिया। वाइट की, वाइट कलर का इफ़ेक्ट बहुत अच्छा आता है चॉक, चॉकलेट में। तो चॉकलेट में मैंने चॉकलेट गनाश में वाइट कलर के कुछ ड्रॉप्स ऐड किए हैं और बाद में मैं ये इफ़ेक्ट देने वाली हूँ जो कि मार्बल इफ़ेक्ट बहुत अच्छा दिखता है। चौक, चॉकलेट मार्बल इफ़ेक्ट कह सकते हो। तो यहाँ मैंने बहुत अच्छा इफ़ेक्ट दिया है, मार्बल इफ़ेक्ट। कैसा जिगजैग की तरह ये डालना है केक के ऊपर। और जो ड्रिपिंग हो रहा है वो जब ड्रिपिंग होगा तो हमारा केक को बहुत अच्छा इफ़ेक्ट आ जाएगा। तो जब तक ये ड्रिपिंग होता है तब तक हमें हमें केक नहीं उठाना। जब ड्रिपिंग बंद हो जाए तब केक उठाकर हम केक बोर्ड पे लेने वाले हैं। तो हमारे ड्रिपिंग चालू है अभी तक। जब ड्रिपिंग बंद हो जाएगी, दो तीन मिनट लगते हैं ड्रिपिंग बंद होने के लिए। तो यहाँ मैंने आधा किलो का केक बोर्ड लिया है और उसके ऊपर एक केक रख रही हूँ पैलेट नाइफ के हेल्प से। पैलेट नाइफ नीचे प्रेस करना और बाद में बाहर निकालना है। तो बहुत संभाल कर प्रोसेस करना है ये। थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है लेकिन इजी है। तो थोड़ा सा प्रेस करना है पैलेट नाइफ, बाद में बाहर की तरफ से खींचना है और बहुत अच्छा इफ़ेक्ट हमारे केक को आ गया है। तो देख सकते हो तुम भी, आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है, प्लीज़ मुझे संभाल कर लीजिएगा। तो यहाँ मैंने मोदक नोजल लिया है और उससे मैं बॉर्डर कर रही हूँ केक को। बहुत अच्छा हमारा केक बन चुका है, बहुत अच्छा दिख रहा है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मुझे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, हमारे सब्सक्राइब भी कीजिएगा चैनल को और हम हमारा हमारा चैनल को शेयर कीजिएगा हमारे फ्रेंड, तुम्हारे फ्रेंड्स एंड फैमिली में। तो ज़रूर बहुत अच्छे नए वीडियो के साथ ज़रूर मिलेंगे। तब तक तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। ज़रूर एक केक ट्राई कीजिएगा।